युद्ध लेकर एंट ने लेकर हैं इसमें हम देखने वाले हैं विल एंड कल योग इन दोहजार पच्चीस काली वरकाल की वर्सी ओ और काली इस वीडियो में देखेंगे इनफर्मेशन कभी जदा मिलेगी प्लीज वीडियो का इन तक देखेंगे चान को कर लिजेगा सब्सक्राइब देखें आश्क्रिश्चेट परित्रानाय साधू नाम विनाशाय चदुश कृताम धर्मसंस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे मैं कृष्चन हर युग में बार बार अफ्तार लूँगा साधू के लिक्षा करने के लिए पापियों का संगार करने के लिए और धरम को दोबारा स्थापित करने के लिए मा भारत में अरजुन से कई इस पात के पीछे चुपी है एक ऐसी कहानी जिसका राज शायद ही कोई जानता है एक ऐसी भविश्यवानी जो आज हमारी आखों के सामने सच होती नजर आ रही है आज हम एक ऐसे युग में के लिए जब धरती अंदर से फटने लगी आसमान से तेजा बरसेगा और मानव अपना राक्षसी रूप दिखाएगा और तब एक दिव्य योद्धा प्रकट होगा सफेद घोडे पर सवार आग से लिप्टी तलवार लिए जिसका उद्धेश्य होगा इस अंधेरे का अंध करना इस दुनिया का अंध करना ये कहानी है भगवान विश्णू के दसवे और आकरी अफ़तार की ये कहानी है कल की अफ़तार की कल यूग समय चक्र के चार यूगों का आकरी यूग घोर अंधकार और विनाश से बरा हुआ एक ऐसा समय जहां सत्य की आवाज को दोखा धड़ी से दबा दिया जाता है और पाप इतना में जाता है कि धरम और अच्छाई का नामों निशान नहीं बचता कुरूरता, लालच और हिंसा जैसी चीजों ने इनसान को अंदर से काला और खोकला कर दिया होता है सत्यूग, त्रेतयूग और त्वापरयूग के बाद आज हम इसी कल यूग में जी रहा शास्त्रों की माने तो कल्यूग की उमर 4,32,000 साल है जिसमें से 5,000 से जादा साल भी चुके है और ऐसा माना जाता है कि कल्यूग के पहले 10,000 साल गोल्डन पीरियड है जहां अच्छाई और उमीद की हलकी किरन अब भी बची है जहां अब भी देवताओं को पूजा जाता है और दर्म का पालन किया जाता है लेकिन 10,000 सालों के बीतने के बाद एक ऐसा समय आएगा जब इंसानियत का घिनोना चेहरा सब के सामने आ जाएगा एक ऐसा समाज बनेगा जहां कोई हमदर्दी कोई एकता नहीं बचेगी जहां पाप का बोल बाला होगा और अच्छाई का विनाश कर दिया जाएगा इंसान इतना ज्यादा प्रष्ट हो जाएगा कि अपने किसी सगे काता रोसान कर देएगा जाएगा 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 धे इसनेJमी एके तथία Issac Prize से में सबस आएगा जाएगा जाएगा ठाएगा जाएगّएगा कि करेसी निद्दी कि दिरिए प्रेख्ञें के यह से अलुला है और यह से लिए हम खृूद हीजगा गलोगा है जे रही होगाली है एक एक दोख सिमा इहाँ जाएगा और उमने मुझ से निकलते हुए बड़े बड़े दात और लालत से बरी हुई ज्वाला जैसी लाल जीम आग जैसी चमकती हुई उसकी आखे और उसके शरीर से आती हुई बयानक बद्वू इस सबसे कली एक ऐसा असूर है जिसे देख कर ही इनसान के मन में डर भर जाएगा कली का निर्मानी अधर्म, क्रोध और लालत से हुआ है कली भहे मृत्यू और यातना पर कबजा कर सकता है लेकिन कली सिर्फ एक असूर नहीं बलकि कली का प्रतीक है कली को उसी के नाम से जाना जाता है लालच, जलन और हिंसा उसके हत्यार है जिनका इस्तिमाल करके वो लोगों को अपने वश में करता है और उन्हें अपना भक्त बनाता है ऐसा माना जाता है कि कली आगे चल कर इतना ताकतवर हो जाएगा कि इनसान देवताओ को छोड़ कर कली की पुझा करने लगे कली के कहने पर लोग हर तरह का फाप करने के लिए तैयार हो जाएगे इसका असर उनके शरीर पर पड़ेगा मनुश्य की शकल दीरे दीरे एक भयानक रूप ले लेगी उनकी शकल एक नर बक्षी राक्षस जैसी बन जाएगी वो हिंसक हो जाएंगे और किसी को भी मार कर उनका मास खाएंगे कली का असर इतना गहरा होगा कि चारो और विनाश का मॉल होगा हर जगा चोरी चकारी लडाई या पून खराब होगा यह दुनिया अपने आपको पूरी तरह तबह करने के कगार पर पहुच जाएगी और ज पूरिय की किर्णो जैसी चमक हाथ में एक उचल तलवार होगी और उनके शरीर से उभरता हुआ एक तेज होगा उनकी गहरी आखे होगी जिनमें ऐसी दृष्टी होगी जो किसी के भी दिल में जाग कर उनके अंदर की सच्चाई को देख लेगी उनका चेहरा साक्षी होग उनके दृट संकल्प का और उनका शरीर एक महान योदा जैसा होगा जो उनके बल और साहस का प्रतीक होगा बगवत पुरान में लिखा गया है कि कल्की इतने शक्तिशाली होंगे कि वो बड़ी आसानी से लाखों की तादात में दुष्टों का खात्मा कर पाएंगे किसी दुष्ट राजा के पूरे राज्य को एक जटके में खत्म कर सकेंगे। करके कल्यूक का अंत करना, अधर्म का नाश करना और धर्म की स्थापना करना होगा। कल्की मानव का अवतार लेकर आएंगे लेकिन उनका रूप होगा एक योद्धा का। ऐसा माना जाता है कि कल्की अवतार की मदद करने के लिए साथ चिरन जीवी आएंगे जो सदियों स अपना कर्म पूरा करने के लिए और कलकी अफदार से मिलने का इंतजार कर रहे है हनुमान, वेदव्यास, परशुरा, राजाबाली, अश्वतामा, विभीशन और गुरु कृपाचारे और अश्वतामा उनके पैदा होने के समय उनका दर्शन करने आएंगे और वो ही उनका नामकरन करेंगे, कलकी जिसका एक मीनिंग संस्कृत वर्ड कलका से डिराइड किया गया है, जिसका मतलब है गंद, यानि कलकी वो है जो इस धर्ती से सारी गंदेगी का सफाया करेंगे, कलकी का और एक मीनिंग है समय का अंध, यानि वो जो समय के अंध तक रहेंगे, इसके ये सारे चीरन जीवी किसी ना किसी तरीके से कल की अफ़तार का उद्देश्य पूरा करने में मदद करेंगे और इस तरह कली के संगार की तैयारी होगी। युद बूमी में कदम रखते ही उनके अंदर से एक तेज रोशनी माराएगी और उनका दिव्य रूप चमक उटेगा। चारो और हादी गोड़ों की आवाज, बानों का टकराना और गदाओ की आवाज पूंजेगी। युद बूमी पूरी तरह खून से लत्पत हो जाएगा। अद में कली कमजोर पड़ जाएगा। इसमें कली भी जलकर नश्ट हो जाएगा। आकिरकार बुराय की हार होगी अधर्म का अंध होगा। कली के मरते ही कल्यू का चक्र पूरा होगा, समय का नया चक्र शुरू होगा। कल की अफ़तार एक नए सत्यू की स्तापना करेंगे। दुनिया भर की सब्यताओं, धर्मों और साइंस की दुनिया में एक सोच कॉमन है कि एक दिन सब कुछ समापत हो जाएगा। हर धर्म के पास अपनी एक अंत की कहानी है, एक प्रकार की भविश्यवानी जिसे हम अलग-अलग नामों से जानते हैं। क्रिश्चानिटी में आर्मा गैड़न अपॉकलिप्स, जजच्मेंट दे जैसी प्रोफिसिज हैं। वही इसलाम में कयामत का दिन, जुडाइजम में end of days, मतलब हर एक में मानते हैं के end इस दुनिया का होना ही है। सूरज का अर्थ को हिट करना, nuclear wards, corruption, climate change, pandemic या फिर AIJC technologies लेकिन इन सारी कहानियों में एक जीज कॉमन है कि जब जब दुनिया में अधर्म बढ़ेगा, दुनिया अपने अंत की ओर चाहिए जाएगी। ऐसा माना जाता है कि जैपूर के कलकी मंदिर में बनी उनके गोडे देवदत की मूर्ती दीरे दीरे जिद्धा हो रही है। मंदिर बढ़वाते समय किसी तरह से इस मूर्ती के आगे वाले बाए पैर पर एक घाओ का निशान बन गया था। वो निशान कब और कैसे पड़ा ये कोई ने जानता था। लेकिन लाग कोशिश करने के बावजूद उस गाओ को नहीं भरा गया। जिस वज़े से उसे वैसे ही छोड़ दिया गया। लेकिन हैरानी की बाद तो ये है कि समय के चलते वो गाओ अपने आप भरता जा रहा है। ऐसा माना जाता है कि देवदत दीरे दीरे जिन्दा होगा है अपने स्वामी कलकी के इंतजार में। जिस दिन वो गाओ पूरी तरह भर जाएगा उस दिन देवदत जिन्दा होगा और वही दिन होगा जब कलकी अफ्तार का जनम होगा। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि वो गाउ जल्दी जल्दी भर रहा है क्योंकि मानवता समय से पहले ही अपनी बुराई की सीमा पार कर रही है और कलकी समय से पहले ही धर्दी पर आ जाएंगे आपके इस बारे में क्या थौट्स है हमें कॉमेंट तो गाईज ये थी आज की वीडियो तो भाई कलकी अवतार के बारे में में अकलब विश्णो जी का दसवाँ अवतार जो हमें उन्होंने बता ही है कि कब होने वाला है उन्होंने बोला कि जब इस दुनिया में बराई जो है ना वो बहुत ही जादा बढ़ जाएगी इतनी जादा बढ़ जाएगी कि लोग एक दूसरे को मारना स्टार्ट कर देंगे, कतल करना स्टार्ट कर देंगे और काली जु है ना, वो आ जाेगा और आकर लोगों को अपने पीछे लगा लेगा और अब उनको बुराई की तरफ लेके जाने की कोशिश करेगा और उनसे हर बुरा काम करवाएगा और लोग भी उसको सब कुछ मानना स्टार कर देंगे तो फिर इस तरह से मतलब जो है ना कलकी अवतार विश्णुजी का दस्वावतार जो आखरी अवतार है वो उसका जनब होगा फिर वो आख इस दुनिया से जितने भी बुराईयां उनका खात्मा करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होंगे और उनके आगे कोई भी शक्ती काम ही कर सकेगी और वो एक ही होते हुए सब का खात्मा करते जाएंगे तो जब जब इस दुनिया में बराई ने बहुत ज़्यादा जनम लिया है ना तब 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 विश्नु जी ने इंसानी जो अवतार होता उसमें जनम लेकर इस दुनिया से बराई को खतम करने की कोशिश किया है पहले भी जब आपको पता है राम जी का अवतार था तब भी इस दुनिया में ब महाबारत है, उसका अंजाम होगा, क्या होगा, दर्म जो हो जी जाएगा, दर्म जो हो हार जाएगा, तो लोगों की बलाई के लिए ही ये जो अबतार हैं वो लेकर आते हैं ताके लोगों की बलाई की जा सके और इस दिन्या से जितनी भी बलाईया उसको खतम किया जा सके, त कौन आकलकी मुझे निहीं था पता इस चीज के बार ने, लेकिन आज की जो वीडियो ना इन्हों ने बहुत अच्छे तरीके से आक्स्पेलेइन किया, और अभी मेरे दिमाग में बैट किया के कलकी और काली जो है इन में क्या ड़िफरेंसा, और काली जो है वह बहुत ज़्य बुरा इंसान होगा कल की जो है वो विशनुजी का अवतार होगा और वो आके काली अवतार जो है उसको खतम कर देंगे तो काफी जदा इंट्रेस्टिंग वीडियो थी काफी सदा मतलब इंफर्मेर्टीव वीडियो थी अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब केजिए फिर मिलते हैं कोने जिन फाइंगे